नाम उद्धव ठाकरे। जन्म 27 जुलाई 1960। पिता बाला साहेब ठाकरे। शौक फोटोग्राफी। जीवन संगिनी रश्मि ठाकरे। बेटे आदित्य ठाकरे और तेजस ठाकरे। शिवसेना के संस्थापक बाल ठाकरे से राजनीति का ककहरा सीखने वाले उद्धव ठाकरे Maharashtra के मुख्यमंत्री बन गए। शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे ने 28 नवंबर को Maharashtra के 19वें सीएम के तौर पर शपथ ली। मनोहर जोशी और नारायण राणे के बाद वो शिवसेना से राज्य के तीसरे मुख्यमंत्री हैं। जोशी और राणे 1990 के दशक में मुख्यमंत्री रहे। इसके अलावा उद्धव सीएम पद पर आसीन होने वाले ठाकरे परिवार के पहले सदस्य भी हैं। उद्धव ठाकरे ने अब तक अपने पिता बाल ठाकरे के साये में रहकर ही सियासत की थी, लेकिन यह पहली बार है जब वो अपनी राजनीति को नए सिरे से परिभाषित कर रहे हैं। वैसे यहाँ ये बात भी समझनी होगी कि उद्धव ठाकरे को राजनीति भले विरासत में मिली हो, लेकिन 2003 में शिवसेना की कमान हासिल करने के बाद से उन्होंने पार्टी को कई मुश्किल हालातों से निकाला। हम आपको बताएंगे कि फोटोग्राफी से लगाव रखने वाले उद्धव ठाकरे किंग मेकर कैसे बने। बाल ठाकरे के निधन के बाद राजनीतिक गलियारों में सवाल गूंज रहा था कि क्या अब शिवसेना उतनी सशक्त नहीं रह पाएगी, लेकिन अपने पिता से विरासत में मिले राजनीतिक अनुभव से उन्होंने शिवसेना को मजबूती दी। उद्धव ठाकरे युवा काल से ही शिवसेना के मुखपत्र सामना में संपादकीय विभाग में काम करने लगे थे। इस दौरान उद्धव ने पार्टी की विचारधारा को समझा। हालांकि बाल ठाकरे ने उन्हें पार्टी के कामकाज से दूर ही रखा। बाल ठाकरे अपने साथ सहयोगी के रूप में हमेशा से भतीजे राज ठाकरे को आगे रखते थे। कहा जाता है कि बाल ठाकरे के समय शिवसेना में नंबर 2 के नेता राज ठाकरे ही थे। राज ने अपनी सूझबूझ और राजनीतिक समझ से पार्टी को नई ऊंचाइयों तक पहुंचाया। उद्धव ठाकरे बचपन से ही वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी के शौकीन रहे हैं। वो राजनीति से दूर अपने फोटोग्राफी के काम में मगन रहते थे। वो इससे जुड़ी प्रदर्शनियों और पर्यावरण से जुड़े कार्यक्रमों का आयोजन भी कराते थे। उद्धव के लिए फोटोग्राफी एक जुनून रहा है। उन्होंने Chaurang नाम की एक एडवर्टाइजिंग एजेंसी भी बनाई। उनके द्वारा खींची गई Maharashtra के कई किलों की तस्वीरों का कलेक्शन जहांगीर आर्ट गैलरी में है। सीएम बनने के बाद जानते हैं उनके लिए क्या चुनौती सामने होंगी।
अब तक कोई चुनाव नहीं लड़ने वाले उद्धव के लिए गठबंधन सरकार चलाना चुनौती। अलग दलों से गठबंधन करना और उनके साथ सरकार चलाना भी उद्धव के लिए चुनौतीपूर्ण। उद्धव ठाकरे का परिवार। उद्धव ठाकरे के परिवार में पत्नी रश्मि के अलावा 2 बेटे हैं, आदित्य और तेजस। आदित्य सियासत में अब तक जाना माना चेहरा है। इस बार के विधानसभा चुनाव में आदित्य वर्ली सीट से खड़े हुए और जीत कर आए। दूसरे बेटे तेजस का राजनीति में रुझान कम है। इस समय तेजस न्यूयॉर्क की बफेलो सिटी के कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं। परिवार और शौक के बारे में जानने के बाद एक नज़र डालते हैं उनके अब तक के सियासी सफर पर। राजनीति में कदम 1990 के आखिर में। 2002 बीएमसी चुनाव में पार्टी को जीत दिलाई। 2003 शिवसेना के वर्किंग प्रेसिडेंट बने। 2006 सामना के एडिटर इन चीफ बने। 2012 बीएमसी चुनाव में शिवसेना की जीत हुई। 2012 पिता बाल ठाकरे के निधन के बाद पूरी बागडोर संभाली। 2013 शिवसेना के अध्यक्ष बने और पिता की जगह ली। 2019 बीजेपी से नाता तोड़ा, congress एनसीपी से गठबंधन किया। 2019 28 नवंबर को Maharashtra के सीएम बने। उद्धव ने राजनीति में लंबे समय तक कोई चुनाव नहीं लड़ा, ना ही किसी सार्वजनिक पद पर आसीन रहे, और इसलिए ये देखना दिलचस्प होगा कि वो एक ऐसे राज्य में शासन की पतवार को कैसे थामते हैं जो आर्थिक महाशक्ति है और देश की वित्तीय राजधानी भी। HS news के लिए प्रीति चौहान की रिपोर्ट।
देश और दुनिया से जुड़ी सभी प्रमुख खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।